अस्सलाम वालेकुम। Hello everyone, welcome in Warsia Urdu medium. आज हम ज्योग्राफिया का सबक पाँच, जिसका सवाल जवाब हल करेंगे। तो चलते हैं सबक पर। सबक का नाम है कुदरती नबातात और हैवानात। तो यहाँ पर जो ये जदुल बना हुआ है बच्चों, इसमें क्या होता है कि जो सवालात दिए हुए हैं इसके जवाबात मैंने दूसरे स्लाइड पे दिए हुए हैं। तो पहले यहाँ पर हम सवालात को पढ़ लेते हैं। यहाँ पर पहला सवाल ये है, उसके नीचे भी देखिए मुतफरिक जुज़ का दूसरा सवाल है, जोड़ियाँ लगाने का तीसरा सवाल है और मुख्तसर जवाब चौथा। तो इस तरह से ये बारी बारी मैं पढ़ूंगी और उसके जवाबात दूंगी। तो सबसे पहले हम ये जदुल मुकम्मल कर लेते हैं। तो चलते हैं इसके सवाल की तरफ। तो यहाँ पर देखिए जंगलात की किस्म बताई गई है ये जदुल में, और खुसूसियत, और भारत का इलाका और ब्राज़ील का इलाके के में ये खुसूसियत हमें बताना है। तो यहाँ पर मैं यहाँ के सवाल पढ़ देती हूँ और जवाब जो है वो अगली स्लाइड पे आपको देती हूँ। तो पहला है कि मुंतके हारा के जंगलात, ये जंगलात की किस्म है और इसकी खुसूसियात है कि चौड़े पत्तों वाले सदाबहार दरख्त। दूसरा है कि नीम खुश्क कांटेदार जंगलात। तीसरा है स्वाना, यहाँ पर जो है छोटी झाड़ियों जैसे दरख्त, छोटी झाड़ियाँ और खुश्क व दुश्वार गुजार घास। चौथा है कि मुंतके हारा की नीम व पतझड़ जंगलात और मखलूत किस्म के नबातात। पांचवा है कि घास का इलाका और अर्जेंटीना के पंपास जैसा घास का इलाका। तो बच्चों यहाँ पे अगला जवाब हम जो दे रहे हैं इसका वो अगली स्लाइड पे है। तो यहाँ पर आप देखें कि इसके जवाबात हमने दिए कि भारत का इलाका और ब्राजील का इलाका। तो भारत के इलाके में अंडमान निकोबार जजायर, मगरबी घाट और दरियाए अमेज़न की वादियाँ ब्राज़ील में। भारत में गुजरात और राजस्थान, ब्राज़ील में खुश्क चौगोशे का इलाका, ये सब जवाबात हैं। और तीसरे का है कि राजस्थान का रेगिस्तानी इलाका और ब्राज़ील की बुलंद ज़मीन। चौथा है कि पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह और ब्राज़ील का पैराग्वे, पैराना का दरियाओं की वादी। पांचवा है हरियाणा, मगरबी बंगाल वगैरह और ब्राज़ील का इंतहाई जुनूबी इलाका। तो बच्चों ये सभी जवाबात आप अपने जदुल में लिख लें और इसे याद कर लें। चलते हैं आगे। यहाँ पर सवाल दो, मुतफरिक जुज़ पहचानिए। यहाँ अलिफ में बता रहा है कि ब्राज़ील में जंगलात की किस्म। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, आपको ये तीसरा पे हिमालयाई जंगलात को ये टिक कर लेना है, ये इसका सही जवाब है। ब में देखिए भारत के हवाले से, तो यहाँ भी चार जवाबात में आपको ये चौथा अस्तवाई जंगलात को टिक करना है। जीम में ब्राज़ील की जंगली जानवर, इनमें चार ऑप्शन में आपको शेर बब्बर यानी ये चौथा जवाब को टिक करना है।
चौथा यानी दाल, भारतीय नबातात। यहाँ पे चार ऑप्शन में आपको तीसरा आंसर है जो आर्किड है। तो यहाँ पर आप टिक करें तो यहाँ पे ये चारों जवाबात हल हो चुके हैं। तो आगे चलते हैं। जोड़ियाँ लगाइए। जंगलात की किस्म यहाँ बताई गई है और दरख्त की किस्म बताई गई है। तो यहाँ जो पहला अलिफ में दिया गया है कि सदाबहार जंगलात, तो इसका जवाब है तीन, जो पाव ब्राजील है। बा में पतझड़ के जंगलात, इसका जवाब जो है पांचवा है सागवान। जीम में साहिली जंगलात, इसका जवाब है सुंदरी, एक नंबर का जवाब। दाल में हिमालय के जंगलात, इसका जवाब है पाइन। हे का कांटेदार जंगलात, इसका जवाब है खिजरी। तो यहाँ पे ये आप इसको बराबर से इसकी जोड़ियां लगा लें इसी टिक के हिसाब से। यहाँ पर देखिए सवाल नंबर चार, मुख्तसर जवाब लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर पांच सवाल दिए हुए हैं, मैं ये बारी बारी आपको पढ़ के बता देती हूँ और इसी तरह से सवालों के साथ जवाबात भी बारी बारी देती रहूंगी। तो पहला यहाँ पर जो अलिफ में सवाल है कि ब्राजील और भारत की कुदरती जंगलात की किस्मों में फ़र्क वाज़ेह कीजिए, यानी फ़र्क बताइए। बे में है जंगली जानवरों की ज़िंदगी और कुदरती नबातात के माबैन ताल्लुक वाज़ेह कीजिए। जीम में है ब्राज़ील और भारत को कौन कौन से माहौलियाती मसाइल का सामना करना पड़ता है। दाल में ब्राज़ील और भारत में जंगलात का खात्मा होने की वजूहात क्या हैं। हे में भारत का सबसे ज़्यादा हिस्सा पतझड़ वाले जंगलात से क्यों घिरा हुआ है। तो बच्चों चलते हैं इसके सवाल के जवाब की तरफ। पहला सवाल है कि ब्राजील और भारत के कुदरती जंगलात की किस्मों में फ़र्क वाज़ेह कीजिए, इनमें फ़र्क बताना है। तो इसका जवाब है पहला, ब्राजील और भारत के कुदरती जंगलात के इकसाम में फ़र्क मंदरजा ज़ैल मुताबिक है। तो अलिफ में देखिए बारानी जंगलात, ये ब्राजील की बात हो रही है। यहाँ पे पहला पॉइंट है कि ब्राजील में ख़त्ते इस्तिवा के करीब शुमाली हिस्से में साल भर खूब बारिश और सूरज की रोशनी पड़ती है, इसलिए ब्राजील के शुमाल में घने और सदाबहार बारानी जंगलात पाए जाते हैं। इसका दूसरा पॉइंट है कि भारत ख़त्ते इस्तिवा से दूर वाक़ है, इसलिए ब्राजील की तरह यहाँ बारानी जंगलात नहीं पाए जाते। बा में देखें कि हिमालयाई जंगलात के बारे में अब कह रहा है, तो इसका पहला पॉइंट है कि भारत के शुमाल में हिमालय के पहाड़ी सिलसिलों में ज्यादा बुलंद इलाकों में मौसमी फूलों के पौधों के जंगलात, औसत बुलंद इलाकों में पाइन, देवदार, फर, स्प्रूस जैसे खुशनुमा सनोबरी दरख्तों के जंगलात और निचले हिस्से के करीब मखलूत जंगलात पाए जाते हैं। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। सवाल दो, ब्राजील और भारत में जंगली जानवरों की जिंदगी और कुदरती नबातात के माबैन ताल्लुक वाज़ेह कीजिए। इसका जवाब है कि एक, कुदरती नबातात सब्जी खोर जानवरों और परिंदों की खुराक है और सब्जी खोर जानवर गोश्त खोर जानवरों की खुराक है।
और इसका दूसरा पॉइंट, ख़ास किस्म के कुदरती ग़िज़ा के हामिल नबातात जिन इलाकों में पाए जाते हैं, वहाँ सब्ज़ी खोर जानवर और परिंदे बड़ी तादाद में पाए जाते हैं। नतीजतन ऐसे इलाकों में गोश्त खोर जानवर भी कसीर तादाद में पाए जाते हैं। मसलन ब्राज़ील के घास के खित्तों में घास चरने वाले मुख्तलिफ़ अनवा के हिरन पाए जाते हैं। इन हिरनों का शिकार करने वाले चीते भी यहाँ बड़ी तादाद में पाए जाते हैं। चार, मसलन भारत के घास के खित्तों में मुख्तलिफ़ इकसाम के कीड़े मकोड़े पाए जाते हैं और इन कीड़ों की खुराक बनाने वाले माल ढोक भी यहाँ पाए जाते हैं। अमूमन जिस इलाके में कुदरती नबातात बड़े पैमाने पर पाई जाती हैं, वहाँ जंगली जानवर और परिंदे भी बड़ी तादाद में पाए जाते हैं। मिसाल, ब्राज़ील के ख़त इस्तिवा के करीब के इलाकों में मुख्तलिफ़ इकसाम की नबातात पाई जाती हैं। नतीजतन इन इलाकों में मुख्तलिफ़ अनवा के जानवर और परिंदे पाए जाते हैं। जिन इलाकों में कुदरती नबातात का तनासुब कम होता है, वहाँ जंगली जानवर और परिंदे भी निस्बतन महदूद तादाद में पाए जाते हैं। मिसाल, भारत के रेगिस्तानी इलाकों में नबातात का तनासुब महदूद होता है। नतीजतन इन इलाकों में महदूद पैमाने पर जानवरों और परिंदों की इकसाम पाई जाती है। अगला सवाल, तीसरा है सवाल, ब्राज़ील और भारत को कौन कौन से माहौलियाती मसाइल का सामना करना पड़ रहा है? तो जवाब, भारत और ब्राज़ील के दर्जे ज़ैल माहौलियाती मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। तो एक पॉइंट है, बढ़ती आबादी के लिए रिहाइश की गर्ज से ईंधन और गश्त गश्ती काश्तकारी के लिए दोनों ममालिक में बड़े पैमाने पर जंगलात को काटा जाता है, इसलिए दोनों ममालिक को बेतहाशा जंगलात की कटाई के मसले का सामना करना पड़ रहा है। पॉइंट टू, दोनों ममालिक में बढ़ती शहरकारी के सबब आलूदगी के मसाइल में इजाफा हुआ है। पॉइंट थ्री, बढ़ती हुई आलूदगी, जंगलात की कटाई वगैरह असबाब से दोनों ममालिक को माहौलियाती तनज़ुली के मसले का सामना है। पॉइंट फोर, मालियात की तनज़ुली के सबब दोनों ममालिक में मुख्तलिफ़ अक़साम की नबातात, जानवर और परिंदों के वजूद को ख़तरा लाहक है। चलिए चौथे सवाल की तरफ। फोर सवाल, ब्राज़ील और भारत में जंगलात के ख़ात्मे की वजूहात क्या हैं? तो जवाब, ब्राज़ील और भारत में जंगलात के ख़ात्मे की वजूहात मंदरजा ज़ैल हैं। इसका पहला पॉइंट, भारत और ब्राज़ील दोनों ममालिक में बढ़ती आबादी की रिहाइश के लिए जगह की किल्लत पैदा हो गई है। पॉइंट टू, रिहाइश के लिए जगह फराहम करने की गर्ज से दोनों ममालिक में बड़े पैमाने पर जंगलात काटे जाते हैं। पॉइंट थ्री, ब्राज़ील में रोका और भारत में झूम किस्म की गश्तकारी के लिए जंगलात के दरख्त काट कर, कर या जलाकर खेती और रिहाइश के लिए ज़मीन फराहम की जाती है। पॉइंट फोर, लोग ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए बड़े पैमाने पर जंगलात के दरख्त काटते रहते हैं। अगले सवाल की तरफ चलते हैं।
सवाल पाँच, भारत का बेशतर हिस्सा पतझड़ के जंगलात से क्यों घिरा हुआ है? या किस किस्म के जंगलात से भारत का बेशतर हिस्सा घिरा हुआ है? ये दोनों सवालों के जवाब एक ही हैं, तो ये जवाब है इसका पहला पॉइंट, खुश्क मौसम यानी सूखा मौसम, यानी मौसम गर्मा में अमले तबखीर से पानी की किल्लत न हो जाए, इसलिए पतझड़ के जंगलात में नबातात के पत्ते खुश्क होकर गिरने लगते हैं। अमले तबखीर क्या होती है? अमले तबखीर ये है कि जब पानी गर्म होता है तो भाप बनकर उड़ जाता है, तो इससे ये उसे अमले तबखीर कहते हैं। तो ये एक प्रोसेस है। यहाँ पे पॉइंट टू पे चलते हैं। पत्ते झड़ने की वजह से अमले तबखीर कम हो जाता है और नबातात की जिंदगी बढ़ जाती है। पॉइंट थ्री, हजार ता दो हजार मिलीमीटर बारिश के इलाकों में खास तौर से पतझड़ के जंगलात पाए जाते हैं। पॉइंट फोर, भारत के बेशतर हिस्सों में बारिश का औसत हजार ता दो हजार मिलीमीटर है, इसीलिए भारत के बेशतर हिस्से में पतझड़ के जंगलात पाए जाते हैं। तो अगले सवाल की तरफ चलते हैं। यहाँ पर देखिए जुग्राफियाई वजूहात लिखिए। तो यहाँ पर इसका अलीफ में पहले सभी सवालों को आपको पढ़ के बता देती हूँ, फिर बारी बारी से सभी के जवाब बात दूंगी। तो यहाँ पर जुग्राफियाई वजूहात के बारे में पहला जो सवाल है वो ब्राजील का शुमाली हिस्सा घने जंगलात से घिरा हुआ है। बा, हिमालय की बुलंद इलाकों में नबातात की तादाद बहुत कम है। जीम, ब्राजील में कीड़ों के इकसाम बहुत ज्यादा हैं। दाल, भारत में जंगली जानवरों की तादाद दिन ब दिन कम होती जा रही है। हे, भारत की तरह ब्राजील में भी जंगलात का तहफ़्फ़ुज़ जरूरी है। तो बच्चों चलें हम सवाल और जवाब की तरफ। पहला सवाल है, ब्राजील का शुमाली हिस्सा घने जंगलात से घिरा हुआ है। तो जवाब है कि इसका पहला पॉइंट, ब्राजील के शुमाली हिस्से में दरियाए अमेज़न की वादी के इलाके में औसतन सालाना बारिश 2000 मिलीमीटर होती है और यहाँ का औसत दर्जे हरारत 28 डिग्री सेल्सियस होता है। पॉइंट टू, इस बिना पर ब्राजील के शुमाली इलाके पर सूरज की भरपूर रोशनी पड़ती है और साल भर खूब बारिश होती है। पॉइंट थ्री, इस इलाके में नबातात की अफजाइश बहुत जल्दी होती है और नबातात की जिंदगी भी तवील होती है। इन असबाब की बिना पर ब्राजील के शुमाली हिस्से में घने जंगलात पाए जाते हैं। आगे देखते हैं। सवाल दो, हिमालय के बुलंद इलाकों में नबातात की बहुत कम तादाद पाई जाती है। जवाब, पहला पॉइंट, हिमालय की बुलंद इलाकों में दर्जे हरारत बहुत ही कम होता है, कहीं कहीं तो ये दर्जे हरारत सिफर से भी कम होता है। हिमालय के बुलंद इलाकों में हर जगह बर्फ की तह होती है।
पॉइंट टू, इंतहाई सर्द आबो हवा और बर्फ़ की तहों की वजह से हिमालय में नबातात की अफजाइश बड़े पैमाने पर नहीं होती। पॉइंट थ्री, मौसम गर्मा में हिमालय के दर्जे हरारत निस्बतन ज़्यादा होता है और बर्फ़ भी पिघलती है। चुनांचा मौसम गर्मा में हिमालय में मौसमी फूल पत्ते उगते हैं, लेकिन मौसम सरमा के आते ही ये ख़त्म हो जाते हैं। इसीलिए हिमालय के ऊँचे इलाकों में नबातात बहुत कम पाई जाती है। सवाल तीन, ब्राज़ील में कीड़े मकोड़ों की तादाद ज़्यादा है। जवाब, इसका पॉइंट वन, कीड़े मकोड़ों की अफजाइश आमतौर पर घने जंगलात, घास के खितों और दलदली इलाकों में होती है। पॉइंट टू, दरख्तों के पत्ते, घास फूस, फूलों का रस वगैरह आमतौर पर इन कीड़े मकोड़ों की खुराक होती है। पॉइंट थ्री, ब्राज़ील के शुमाली हिस्से में घने बारानी जंगलात, पैराग्वे, पैराना दरियाओं की वादी में घास के खित्ते और पेंटानॉल में दलदली इलाके पाए जाते हैं। इसलिए ब्राज़ील में कीड़े मकोड़ों की तादाद बहुत ज़्यादा है। सवाल चार, भारत में जंगली जानवरों की तादाद दिन ब दिन कम होती जा रही है। ये एक बहुत खास सवाल है, आप इसे गौर से पढ़ें और याद करें। तो जवाब का पहला पॉइंट है कि भारत की बढ़ती आबादी की रिहाइश और ईंधन की ज़रूरत की तकमील के लिए बड़े पैमाने पर जंगल के दरख्तों की कटाई की जा रही है। भारत में इस तरह जंगलात की बेतहाशा कटाई की वजह से जंगली जानवरों के मस्किनों को ज़बरदस्त खतरात लाहक हैं। पॉइंट टू, भारत में शहरकारी में तेज़ रफ्तारी से इजाफा हो रहा है। इस वजह से भारत में कई तरह की आलूदगी में इजाफा होता जा रहा है। आलूदगी की वजह से जानवरों की सेहत को खतरा लाहक हो गया है। पॉइंट थ्री, भारत में जानवरों का शिकार और स्मगलिंग के मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। भारत में झूम के मानिंद गश्तीकारी के लिए बड़े पैमाने पर जंगलात की कटाई करके या दरख्तों को जलाकर जंगलात को खाली किया जाता है। इसीलिए भारत में जंगली जानवरों की तादाद में दिन ब दिन कमी आती जा रही है। सवाल पाँच, भारत की तरह ब्राज़ील में भी जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। जवाब पॉइंट वन, भारत की तरह ब्राज़ील में भी बढ़ती आबादी की रिहाइश और ईंधन की ज़रूरियात की तकमील के लिए बड़े पैमाने पर जंगलात की कटाई की जाती है। इसी तरह ब्राज़ील में जानवरों के मस्किन का खतरा लाहक हो गया है इसी वजह से। तो यहाँ पे दूसरा पॉइंट है कि भारत की तरह ब्राज़ील में भी जानवरों का शिकार और इनके गैर कानूनी स्मगलिंग बड़े पैमाने पर होती है। भारत की झूम गश्तीकारी की तरह ब्राज़ील में भी रोका किस्म की गश्तीकारी के लिए जंगलात की कटाई या दरख्तों को जलाकर ज़मीन हासिल की जाती है। बिल्कुल जैसे कि भारत में हो रहा है, उसी तरह ब्राज़ील में भी रहने के लिए जंगलात को काटा जाता है।
और यहाँ पे तीसरा पॉइंट है, इन मसाइल की वजह से भारत में जिस तरह जंगली जानवरों की तादाद में कमी आती जा रही है, बिल्कुल इसी तरह ब्राज़ील में भी जंगली जानवरों की तादाद में दिन ब दिन कमी आती जा रही है। दोनों ममालिक में जानवरों की कुछ नस्लें मादूम हो जा रही हैं। मादूम होना यानी कम होती जा रही हैं और कुछ नस्लें बिल्कुल नाबूद हो चुकी हैं, यानी ख़त्म हो चुकी हैं। इसीलिए जानवरों की नस्लों के तहफ़्फ़ुज़ के नुक्ते नज़र से भारत की तरह ब्राज़ील में भी जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। तो बच्चों, यहाँ पर हमारा सवाल जवाब का सिलसिला ख़त्म हुआ। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे बताए हुए जवाबात समझ में आए होंगे। तो बच्चों, अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा हो, मेरे जवाबात देने के तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड में शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। तो फ्रेंड बच्चों मिलते हैं अगले लेसन में नए सबक के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, बाय बाय, टेक केयर।